हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Polynomials का एडिशन, सब्ट्रैक्शन, Multiplication और division करना सीखेंगे। तो देखेंगे कि हम अगर हमें दो पॉलिनोमियल दे रखे हैं दो से ज़्यादा, तो उसको किस तरीके से ऐड करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, मल्टीप्लाई करना है और डिवाइड करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं addition of polynomial. Addition of polynomial देखते हैं। अब जैसे कि आपको यहाँ पर दो क्वेश्चन दे रखे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इसमें है x square plus two x y minus five y square and three x square minus five x y plus two y square. इन दोनों को हमें क्या करना है, ऐड करना है। ठीक है, तो ऐड करना है तो उसको करने का तरीका ये है, सबसे पहले हम ये वाला जो पॉलिनोमियल दे रखा है इसको लिख लेते हैं, x square plus two x y minus five y square. ठीक है, हमने पहली वाली पॉलिनोमियल लिख ली। अब दूसरी वाली पॉलिनोमियल भी हम इसके नीचे लिख लेंगे, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि जो वेरिएबल है वो बिल्कुल सेम हो, उसी के नीचे आपको लिखना है। जैसे एक्स स्क्वायर है तो इसके नीचे एक्स स्क्वायर वाला वेरिएबल आ जाएगा, तो मतलब कि इसके नीचे आएगा थ्री एक्स स्क्वायर। नेक्स्ट हमारा माइनस फाइव एक्स वाई है तो माइनस का फाइव एक्स वाई, ऊपर वाला भी जो था एक्स वाई वेरिएबल वाला था, नीचे आ जाएगा हमारा प्लस का टू वाई स्क्वायर। ठीक है, अगर आपको ऐड करना है तो आप सिंपली ऐड करेंगे इसको। अब जैसे कि आपको दे रखा है minus five plus two, minus plus minus होता है तो पाँच में से दो में से माइनस पाँच करेंगे तो कितना आएगा, माइनस का थ्री वाई स्क्वायर। अब माइनस का साइन क्यों आया, आपको देखना दोनों में से नंबर कौन सा बड़ा है, पाँच बड़ा है और पाँच का साइन क्या है, माइनस का, तो माइनस थ्री वाई स्क्वायर हो गया। अब नेक्स्ट है प्लस का टू और माइनस का फाइव, प्लस माइनस माइनस होता है तो टू माइनस फाइव हो जाएगा थ्री, और वो भी माइनस का, तो माइनस का थ्री एक्स वाई। तो आपको वेरिएबल तो बिल्कुल सेम ही लिखने हैं, बस नंबर प्लस या माइनस होंगे। अब नेक्स्ट है हमारा x square three x square, तो अगर इसका कोई वेरिएबल नहीं है, इसके इसके आगे कोई कांस्टेंट कोएफिशिएंट नहीं है तो वन हो जाएगा, तो वन प्लस थ्री कितना होता है फोर, तो ये होगा फोर एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो अगर हम इन फर्स्ट वाले में इन दोनों पॉलिनोमियल को ऐड करेंगे तो हमारे पास आएगा four x square minus three x y minus three y square. ठीक है, अब अगला देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में बोला है यहाँ पर तीन पॉलिनोमियल दे रखे हैं। ठीक है, तीन पॉलिनोमियल दे रखे हैं, तीनों को ऐड करना है, तो इसको भी हम बिल्कुल इसी तरीके से करेंगे। तो सबसे पहले एक फर्स्ट पॉलिनोमियल लिख लेते हैं बी पार्ट का। तो पहली है x plus y plus two z. अब सेकंड वाली पॉलिनोमियल लिख लेते हैं, लेकिन आपको करना क्या है, सेम वेरिएबल के नीचे सेम वेरिएबल आना चाहिए, तो टू X minus four y plus z. अब नेक्स्ट है टू वाई, एक्स तो है नहीं, ठीक है, तो टू वाई है तो प्लस का टू वाई माइनस का थ्री जेड, ठीक है, और इसका एक्स है नहीं तो ये आ जाएगा ज़ीरो। अब क्या करेंगे, इसको सिंपली ऐड कर लेते हैं। देखिए पहले z का देखते हैं, ये टू प्लस का है, यहाँ z का कोफिशिएंट जो है वन हो जाएगा और ये माइनस का थ्री है, तो टू प्लस का है, वन भी प्लस का है और माइनस का थ्री, तो इन दोनों को ऐड करा, थ्री माइनस थ्री तो ज़ीरो हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारा ज़ीरो जेड, ठीक है। अब अगला देखते हैं, y का कोफिशिएंट वन हो जाएगा, one minus four plus two, one minus four plus two, इन दोनों को अगर मैं सॉल्व करूँ इन तीनों को, तो हमारे पास माइनस का वन बचेगा, तो ये आएगा माइनस का वन वाई, ठीक है, साइन माइनस का है क्योंकि चार जो है माइनस का बड़ा है। अब नेक्स्ट है हमारा one x plus two x, ये हो जाएगा थ्री एक्स, तो इन तीनों पॉलिनोमियल को अगर हम जोड़ते हैं तो हमारे पास ये आंसर आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या करेंगे, addition of polynomial करेंगे। अब देखते हैं subtraction of polynomial देखते हैं आप। अब सब्ट्रैक्शन में आपको करना क्या है, हमें जैसे यहाँ बोला है फर्स्ट में subtract four a minus seven a plus three b minus seven from this, तो हमें इसमें से ये जो पॉलिनोमियल है इसमें से हमें ये वाली पॉलिनोमियल को माइनस करना है, ठीक है। तो इसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले लिख सकते हैं सेकंड वाली पॉलिनोमियल जो दे रखी है फाइव ए माइनस का फोर ए बी प्लस का टू बी प्लस का टू। नेक्स्ट अब आपके पास है फोर ए, इसमें भी आपको वही देखना है कि सेम वेरिएबल के नीचे सेम आए, जैसे ए है तो नीचे ए ही आना चाहिए, ए वाली टर्म आनी चाहिए। माइनस का सेवन ए बी प्लस का थ्री बी माइनस का सेवन। अब सब्ट्रैक्ट करना है हमें, तो हमें करना क्या है, जो भी नीचे वाला पॉलिनोमियल है उसके जो साइन है वो चेंज कर देना है, ठीक है। प्लस का माइनस कर देना, माइनस का प्लस। अब फोर के साथ कुछ नहीं है तो मतलब प्लस होता है, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। अब ये माइनस है तो ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और यहाँ पर प्लस का थ्री बी है तो ये माइनस का थ्री बी हो जाएगा, और प्लस माइनस का सेवन है तो प्लस का सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो आपने जो साइन चेंज करें अब आपको ये वाले साइन को ही यूज़ करना है, इसके ऊपर वाला साइन देखना ही नहीं है। तो देखिए प्लस का टू और प्लस का सेवन, आपको माइनस सेवन नहीं लेना है यहाँ पर क्योंकि आपने चेंज कर दिया है, तो प्लस का लेना है। तो टू प्लस सेवन नाइन हो गया, तो प्लस का नाइन आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए माइनस और प्लस टू और माइनस का थ्री, अब टू में से थ्री माइनस कर दोगे तो माइनस वन बचा, ठीक है, तो माइनस वन वेरिएबल आपका बी के ही रहेगा। अब नेक्स्ट में माइनस फोर और प्लस सेवन, माइनस फोर और प्लस सेवन करा तो थ्री आएगा प्लस का, ठीक है, तो प्लस का आ गया थ्री ए बी। अब नेक्स्ट है five a minus four a, तो ये आया वन ए, तो इसको सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमारे पास आंसर आएगा one a plus three a b minus one b plus nine.
सेकंड वाला भी आपको बिल्कुल ऐसे ही करना है। सेकंड वाले में आपको इसमें से इसमें से ये वाली घटानी है, ठीक है, सब्ट्रैक्ट करनी है। तो पहले ये वाली टर्म लिख लेते हैं, x cube minus five x square minus three x y plus six y square. Same यहाँ आएगा two x cube minus four x square plus three x y minus four y square. Sign change हो जाएंगे, ये प्लस का है तो ये माइनस हो गया, ये माइनस का है फोर एक्स स्क्वायर तो ये प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा और ये प्लस का हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है सब्ट्रैक्ट करने से पहले कि आपको साइन जो है वो चेंज कर देना है और जो चेंज करके आएंगे उन्हीं साइन से आपको बाकी का ऑपरेशन अप्लाई करना है। तो प्लस सिक्स है और प्लस फोर है तो ये जाएगा प्लस का टेन वाई स्क्वायर, क्योंकि प्लस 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 ही होता है। अब माइनस थ्री एक्स वाई और ये भी साइन चेंज करने के बाद माइनस हो गया तो माइनस माइनस प्लस होता है तो माइनस का सिक्स एक्स वाई हो गया। नेक्स्ट है माइनस का फाइव और प्लस का फोर, माइनस का फाइव और प्लस का फोर तो माइनस वन हो जाएगा, माइनस का वन एक्स स्क्वायर। नेक्स्ट है हमारा, इसके साथ कोई कुछ नहीं है तो वन है, तो वन एक्स क्यूब और माइनस का two x cube, one minus two हमारा माइनस वन ही होगा तो माइनस वन एक्स क्यूब। तो इसको सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमारे पास आ जाएगा minus one x cube minus one x square minus six x y plus ten y square, ठीक है। तो इस तरीके से आपको Polynomials को सब्ट्रैक्ट करना है। अब देखते हैं multiplication of Polynomial. तो Polynomial को किस तरीके से आप multiply करेंगे अब देखते हैं। अब जैसे कि पहले हमें सिंपल एक दे रखा है multiply four p by two p minus five p q plus q minus three, ठीक है। तो पहला तो हमारा सिंपल ही है, हमें फोर पी को multiply करना है किससे, two p minus five p q plus q minus three से। तो आपको करना क्या है, जो भी ब्रैकेट के बाहर दे रखा है वेरिएबल या कांस्टेंट टर्म उसको इन सारी टर्म से multiply करना पड़ेगा। कैसे, four p into two p minus symbol है तो माइनस आ गया, फिर फोर पी को ही multiply करना है आपको फाइव पी क्यू से, फिर सिंबल प्लस का दे रखा था, और फोर पी को multiply करेंगे किससे, क्यू से, फिर माइनस, फिर फोर पी को multiply करेंगे थ्री से, ठीक है। तो अब टू फोर ज़ा टू फोर ज़ा एट पी स्क्वायर हो जाएगा, ये पी को पी से multiply करेंगे तो स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। माइनस फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी अब p यहाँ पर दो है तो p को p से करा तो p square हो गया और q साथ में आ गया। इस तरीके से नेक्स्ट करा four p q minus twelve p, ठीक है। तो अगर हमें सिंगल टर्म दे रखी हो मल्टीप्लाई करने के लिए तो आपको इस तरीके से मल्टीप्लाई कर देना है। अब नेक्स्ट हमारा है multiply x plus y by two x minus y plus z, ठीक है। तो इसको किस तरीके से करना है देखते हैं। अब हमें दे रखा है x प्लस वाई को मल्टीप्लाई करना है two x minus y plus z से, ठीक है। तो इसमें भी आपको बिल्कुल वैसे ही करना है जैसे हमने फर्स्ट वाला पार्ट किया है, ठीक है। जैसे अब पहले यहाँ x प्लस वाई, तो पहले x से इस पूरे को मल्टीप्लाई करेंगे फिर y से करेंगे। तो पहले x से मल्टीप्लाई करना है two x minus y plus z को, फिर जो सिंबल आपका यहाँ दे रखा है प्लस है तो यहाँ प्लस आ गया y, फिर इसको मल्टीप्लाई करना है पूरी इस टर्म से two x minus y plus z से, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, टू एक्स को अगर मैं टू एक्स से मल्टीप्लाई करूँगा, x को टू एक्स से मल्टीप्लाई करना है, फिर माइनस एक्स को y से करना है तो x इंटू वाई, फिर x को z से कर लेना है, ठीक है। इसी तरीके से y को करेंगे, y को मल्टीप्लाई करना है टू एक्स से, फिर माइनस, फिर y को मल्टीप्लाई करना है y से, फिर प्लस, फिर y को मल्टीप्लाई करना है z से। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, x को टू एक्स से करा तो two x square minus x y plus x z plus two x y minus y square plus y z, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करने के बाद आपका ये आंसर आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप Polynomials को मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखते हैं division of Polynomial. तो division में जैसे हमें बोला डिवाइड करना है two x cube minus five x square y plus seven y को एक्स से, ठीक है। ये तो सिंपल है, हमें डिवाइड करना है two x cube minus five x square y plus seven x को किससे करना है, एक्स से करना है, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे हम सेपरेट लिख सकते हैं, टू एक्स क्यूब अपॉन में x minus five x square y upon में x plus seven x upon में एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर x से कैंसिल करूँगा तो यहाँ पर two x two x square बचेगा, यहाँ x से कैंसिल करा सिर्फ x बचा, ठीक है, यहाँ करा तो सिर्फ सेवन बचा। तो हमारे पास आंसर क्या जाएगा, two x square minus five x y plus seven, ठीक है। तो इस तरीके से हम Polynomials को डिवाइड करेंगे। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.